May I come in sir?
Yes please do.
Good evening sir. Good evening
Good evening, please sit down.
thank you sir.
आप पवन हैं?
Ji sir.
आपको मालूम है कि आ, हम लोगों को ये मास्क पहनने पड़ रहे हैं, तो मैं क्या एक बार आपका चेहरा देख सकता हूँ?
Ji sir.
Okay, अगर आप कंफर्टेबल हैं मास्क में तो आप मास्क लगाए रखिए, और अगर आप बिना मास्क के बात करना चाहते हैं तो आप मास्क उतार लीजिए।
Ji sir, thank you
ठीक है, लेकिन मैं बीच में मास्क पहनूंगा, आपको आपत्ति तो नहीं होगी?
sir. नहीं
ठीक है, चलिए फिर बातचीत शुरू करते हैं। पवन, मैं चाहता हूँ कि आप अपना परिचय पहले तो हमें दें और बताएं कि आप किस पद के लिए मुख्यतः आवेदक हैं।
जी सर। सर मेरा नाम Pawan Kumar Sharma है। मैं आमेर के गांव लखेर, जयपुर ज़िले का निवासी हूँ। मेरी प्रारंभिक शिक्षा गांव से ही हुई है। मैंने अपनी माध्यमिक व उच्च माध्यमिक शिक्षा Shri Shyam Vidyapeeth senior secondary school से की है। मैंने स्नातक की शिक्षा S S Subodh S S Jain Subodh PG college Jaipur से वर्ष 2015 में की है। उसके पश्चात मैं राजस्थान उच्च न्यायालय में क्लर्क पद पे सेवा दे चुका हूँ दो वर्ष। अभी मैं डीएलवी में कार्यरत हूँ क्लर्क के पद पे।
डीएलबी क्या है?
जी सर, डायरेक्टरेट लोकल बॉडी।
तो फिर जब आप लगभग इसी पद पर न्यायालय में थे ही, फिर आपने सेम पद के लिए, लगभग सिमिलर पद के लिए नौकरी क्यों बदली?
जी सर। जी सर, जैसे कि मुझे प्रशासनिक सेवा में जाना था और ये राजस्थान सरकार के अंतर्गत आती है सेवा और ये राजस्थान सरकार का विभाग है। दूसरा, मुझे जो सैटरडे संडे का सैटरडे का अतिरिक्त अवकाश यहाँ मिलता है तो थोड़ा पढ़ाई करने का भी मौका मिला यहाँ।
आप समझ पा रहे हैं आप क्या कह रहे हैं?
जी सर। एक
आप मुझे बता रहे हैं कि अपने निजी कारणों की वजह से आप उच्च न्यायालय की नौकरी, जो कि न केवल स्वायत्त निकाय है बल्कि एक यूनिटरी जुडिशरी होने के कारण दर, दरअसल केंद्र सरकार की से, से नियोजित एक जगह है और संवैधानिक जगह है, उसे आपने इसलिए छोड़ दिया क्योंकि वहाँ आपको ज़्यादा काम करना पड़ रहा था।
सॉरी सर, वो मुझे अंत कार्यपालिका में ही आना था जो प्रशासनिक सेवा है, तो यहाँ मैं रह के थोड़ा समझ पा रहा हूँ राजस्थान सरकार के कार्यकलाप कैसे कार्य होते हैं कार्यपालिका में, उसके लिए।
जबकि न्यायपालिका में आपके पास सीखने के ज़्यादा अवसर थे। न्यायपालिका में तो सर्विस मैटर्स से लेकर कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स तक सभी आते हैं, तो आपके आसपास के वातावरण वातावरण में इतनी विविधता थी। यहाँ पर आप एक विभाग में घुस गए तो बस उसी विभाग में रह गए।
जी सर, जैसे कि न्यायपालिका और कार्यपालिका के जो कार्य हैं उनमें विविधताएं हैं, तो जो ये प्रशासनिक सेवाएं हैं ये कार्यपालिका।
पवन, ये बताइए कि हाल में सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 32 को लेकर दो अलग अलग धारणाएं व्यक्त की। एक केस था जिसमें एक पत्रकार को जमानत देने के मामले में उन्होंने कहा कि आर्टिकल 32 का काम ही है ये करना, और एक अन्य मामले में उन्होंने कहा कि आर्टिकल 32 को हम डिस्करेज करना चाहते हैं कि लोग आर्टिकल 32 के तहत बार बार उनके उन्हें राज्यों में जाना चाहिए, हाई कोर्ट्स में जाना चाहिए बजाय सुप्रीम कोर्ट में आने के। क्या है आर्टिकल 32 और इसे लेकर सुप्रीम कोर्ट की एक के बाद एक आई राय इतनी भिन्न क्यों है?
जी सर, आर्टिकल 32 संवैधानिक उपचारों का अधिकार देता है, जिसके तहत कोई भी नागरिक या फिर कोई व्यक्ति मूल अधिकारों के लिए सर्वोच्च न्यायालय में जा सकता है।
क्यों आप समझ पा रहे हैं मेरा सवाल क्या था? जो सुप्रीम कोर्ट की जो राय है वो आर्टिकल 32 को लेकर एक ही सप्ताह में दो बार इतनी भिन्न क्यों आई?
हाँ जी सर, सर्वोच्च न्यायालय में जैसे उनका कहना है कि आर्टिकल 226 के तहत उच्च न्यायालय में भी रिट दायर की जा सकती है। तो कुछ मामले ऐसे देखे गए जिनमें रिट जो कोविड, जैसे कोविड के मामले थे, उनमें डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में काफ़ी याचिकाएं दायर की गई। तो माननीय सर्वोच्च न्यायालय का मानना था कि आर्टिकल 226 के तहत उच्च न्यायालय में भी याचिकाएं दायर की जा सकती है।
लेकिन अगर आर्टिकल 32 226 का अपीलेट आर्टिकल होता तो संविधान ऐसे कहता।
हाँ जी
संविधान तो ऐसे नहीं कहता ना कि 226 में पहले जाइए, अगर वहां ना हो पाए तो 32 में जाइए।
जी सर, हाँ, संविधान सीधा आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट में जाने का अधिकार देता है।
कुछ लोगों का मानना है कि आर्टिकल 226 आर्टिकल 32 की तुलना में ज़्यादा व्यापक आर्टिकल है और हाई कोर्ट्स के पास जो अधिकार हैं वो सुप्रीम कोर्ट से कई मामलों में इस मामले में ज़्यादा विस्तृत हैं।
जी सर।
ऐसा क्यों माना जाता है?
जी सर, जैसे कि आर्टिकल 32 है वो सिर्फ मूल अधिकारों के लिए जो रिट दायर रिट जारी कर सकता है सुप्रीम कोर्ट, जबकि आर्टिकल 226 के तहत जो माननीय उच्च न्यायालय है वो मूल अधिकारों के अतिरिक्त भी कुछ मामलों में रिट जारी कर सकता है। आर्टिकल 32
ऐसी कौन सी रिट्स हैं जो हाई कोर्ट तो जारी करता है या कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट नहीं करता है?
जी सर, जैसे सर्विस मैटर्स में रिट होती हैं, उनमें
नाम बताइए ना, रिट्स तो आपने पढ़ी है, रिट्स के नाम याद है ना? कौन कौन सी रिट्स होती हैं?
रिट्स पांच प्रकार की होती है मुख्यतः।
हाँ, तो उनमें से ऐसी कौन सी रिट है जो हाई कोर्ट के विशेषाधिकार में दिखाई देती है मूलतः?
सॉरी सर, वो पांच रिट हैं जो
अच्छा चलिए एक सीधा सवाल बताइए, आपने परीक्षा पास की, आप इंटरव्यू देने आना चाहते हैं, ये आयोग है, मैं इसका चेयरपर्सन हूँ। आप आए और मैंने कहा कि मैं आपका इंटरव्यू नहीं लेता, जाइए। अब आप न्यायिक उपचार के लिए किस रिट के तहत कोर्ट जा सकते हैं?
जी सर, मैं
आपका अधिकार बनता है कि आप इंटरव्यू दें, लेकिन मैंने इंटरव्यू लेने को तैयार नहीं हूँ, एक ऐसा प्राधिकारी हूँ, तो आप किस रिट के तहत कोर्ट जा सकते
जी सर, जो परम परमादेश जो रिट है जिसके तहत कोई कर्मचारी, अधिकारी या संवैधानिक पद पर जो अधिकारी है वो अपना कार्य करने से अगर अपने उत्तरदायित्व या कार्य का निर्वहन नहीं करता, उसके लिए माननीय उच्च न्यायालय और उच्चतम न्यायालय दोनों ये रिट जारी कर सकते हैं, परमादेश रिट।
तो आपको लगता है कि रिट ऑफ मैंडमस जो है, परमादेश की जो रिट है उसके तहत हो?
जी सर, जी सर, thank you sir.
ठीक है, thank you sir.
पवन, अगर आप एसडीएम हैं और उसी समय डीएम आपके ऊपर अधिक दबाव बनाए तो आप अपनी शिकायत कहाँ करेंगे?
जी सर, मैं संभागीय स्तर पे इसकी शिकायत कर सकता हूँ या राजस्थान सरकार की किसी जो इससे संबंधित जो पोर्टल होगा उस पर।
बावजूद इसके कि वो अगर दबाव लगातार बना रहे तो क्या आप रिजाइन करेंगे?
नहीं सर,
तो फिर दबाव में रहेंगे।
उस स्थिति में मैं कारण देखूंगा भाई किस मैं जो दबाव है किस लिए है, तो और मैं दबाव में क्यों हूँ, ऐसा भी कोई कारण औचित्य हो।
ये जो कोविड महामारी के नाम से जाना जा रहा है, ये महामारी क्या होती है?
जी सर, जो ये महा पेंडेमिक और इपेडेमिक, तो ये पेन जी सर, जो सीमित क्षेत्र में कहीं फैले उसको पेंडेमिक कहते हैं, उसको इपे सॉरी सर इपेडेमिक कहते हैं।
हाँ, इन दोनों में क्या अंतर है?
और जब उसका विस्तार कई राज्यों या कई देशों में हो जाता है तो उसको पेंडेमिक कहते हैं। जो वर्तमान में जो ये कोरोना की जो बीमारी है ये कई देशों सहित विश्व में फैल चुकी है, इसलिए इसको पेंडेमिक कहा गया।
एपिडेमिक, पेंडेमिक और एंडेमिक, ये तीन टर्म आती हैं, इनमें बड़ा कौन है?
इसमें पेंडेमिक बड़ा है।
कोई ऐसा है डिजीज़ जो एपिडेमिक को रिप्रेजेंट करता है? ऐसी कोई डिजीज़ है
सॉरी सर।
एंडेमिक को जो बता रही है? चलिए ये बताइए कि मिशन शक्ति क्या है? अभी चर्चा में खूब चल रहा है, पिछले एक महीने के अंदर बहुत ज़बरदस्त चर्चा में है ये मिशन शक्ति, और कौन से राज्य में है ये? चलिए ये बताइए।
सर मुझे एग्जैक्ट पता नहीं, लेकिन ये हो सकता है महिलाओं के लिए हो।
बिल्कुल ठीक। हमारे पास एक एंटी रेडिएशन मिसाइल है जो सुखोई तीस पर तैनात की गई है, क्या आपको इसके बारे में जानकारी है?
सॉरी सर, ये मुझे
अच्छा चलिए, एक और चीज़ चर्चा में बहुत चलती है, रियल मैंगो। अभी ये बहुत चर्चा में है, रियल मैंगो क्या चीज़ है?
सॉरी सर, इसकी मुझे जानकारी।
ओके पवन, आमेर मध्यकालीन इतिहास में अपना एक विशेष स्थान रखता है, क्यों?
जी सर, आमेर एक जो इस जो आमेर की स्थापत्य कला है जयपुर, उसके लिए, और जो मुग़ल संबंध थे आमेर रियासत के और मुग़ल संबंध थे उसके लिए विशेष स्थान है।
संबंधों के नाम बताएंगे?
जी सर, जैसे हरकाबाई का विवाह अकबर के साथ हुआ था, जहांगीर का विवाह मानबाई के साथ हुआ था, इन वजह से भी।
ओके, इस वक्त भारत में टीबी सबसे ज़्यादा व्यापक है, जैसा कि आप जानते हैं। मधु, ये जो टीबी जो है आपका, जिसे क्षय रोग भी कहते हैं, ये इस समय एक नए थीम के साथ में वैश्विक पटल पर है।
जी सर।
नया थीम 2020 का क्या है?
सॉरी सर, ये मुझे
ओके, लास्ट बताइए कि जो वैश्विक बहुआयामी गरीबी है ये क्या चीज़ है और विश्व में कौन से पैरामीटर से इसको मापा जाता है?
कोई तीन पैरामीटर बताइए उसके।
ये जो गरीबी के अवधारणा है उसको बहु मतलब काफ़ी व्यापक रूप से मापने के लिए ये इंडेक्स है और इसमें जो रहन सहन और वाहन का उपयोग करना या फिर अन्य जो मूलभूत सुविधा है उनके तहत मापा
जिस पोस्ट पे अभी आप काम कर रहे हैं और आरएएस के लिए जब आप जा रहे हैं तो ऐसा नहीं लगता कि आप अवसरवादिता के चलते ऐसा काम कर रहे हैं?
नहीं सर, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो प्रशासनिक सेवाएं हैं वो सेवा का अवसर प्रदान करती हैं, कार्य में विविधता है, इसलिए मैं
तो डंडे के जोर पे राज करेंगे आप?
नहीं सर, बिल्कुल नहीं।
तो फिर आप कैसे सामंजस्य बैठाएंगे जब आपका डीएम आपके साथ अच्छे संबंधों में नहीं है तो? चलिए कोई बात नहीं सर।
सॉरी सर, एक
पवन जी, लिपिक के पद पर हैं अभी आप।
जी सर।
ये बताइए कायस्थ क्या होता है,
कायस्थ एक जाति समूह है और इनके कुछ जो उधार देने संबंधित कुछ कार्य रहता है।
क्या काम करते थे कायस्थ, मतलब जो अगर हम बात करें तो?
कायस्थ कृषि, पशुपालन और फिर वो पैसा ऋण देना, इस संबंधित कार्य।
अच्छा अच्छा, एक राइटर्स बिल्डिंग का नाम सुना आपने?
सॉरी सर, ये
नहीं सुना। भारत में कुछ यूरोपियन कंपनी आई थी, सबसे पहले पुर्तगीज आए, फिर डच आए, फिर अंग्रेज आए। क्यों आए थे भारत
भारत में व्यापार के लिए आए थे सर ये।
में? व्यापार के लिए आए थे।
जी सर।
फिर व्यापार के बाद यहाँ राज करने लग गए।
जी सर।
तो राज करने के बाद आपने वहाँ पढ़ा होगा कि जब उनका राज होने लगा, व्यापार बढ़ गया, तो व्यापार की लिखा पढ़ी करने के लिए कुछ राइटर्स की ज़रूरत हुई, क्लर्क की ज़रूरत हुई। आपने उसके लिए कहा कि राइटर्स बिल्डिंग। चलिए एक और, बही क्या होता है? बही,
वही जो महाजन जो अपना व्यापार से संबंधित लेखा जोखा रखते हैं उसको बही कहते हैं।
अच्छा, तो सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध बही कहाँ की है, मारवाड़ की कि मेवाड़ की?
सर मारवाड़ की बही है सर।
मारवाड़ की बही प्रसिद्ध। आप तो न्यायालय की प्रक्रिया से जुड़े हुए हैं, न्यायालय में भ्रष्टाचार को भी देखते होंगे?
जी सर। सॉरी सर, ये
अच्छा, कभी ऐसा हुआ है नहीं। चलिए ये बताइए, आप हमारे जयपुर के संस्थापक हैं सवाई जय सिंह जी,
नहीं सर। जी सर।
उन्हें चाणक्य क्यों कहा जाता है?
चाणक्य सर जो इनकी कूटनीति थी मराठाओं से इनका संबंध, जैसे इन्होंने औरंगजेब के साथ संधि की थी और जो मुगलों से संबंध भी इनके अच्छे थे और बूंदी रियासत में भी इन्होंने हस्तक्षेप किया था, तो इस संबंध में और इनकी व्यापक रणनीति थी, कूटनीति, इसलिए इनको चाणक्य भी कहा जाता है।
अच्छा, तो देवारी समझौता किया था इन्होंने?
जी सर। हाँ,
देवारी समझौता क्या प्रभाव पड़ा?
देवारी समझौते से जो मारवाड़ रियासत थी और उदयपुर जो मारवाड़ रियासत थी, अमर सिंह जी को इसके तहत राजा बनाया गया, शासन मिला।
अच्छा, और जयपुर में?
जयपुर में जो उदयपुर के शासक थे उनकी पुत्री का विवाह हुआ और उनके बाद जो माधो सिंह जी और उनके पुत्र ईश्वरी सिंह जी थे, उनके बीच जो विवाद हुआ।
माधो सिंह जी और ईश्वरी सिंह जी के बीच विवाद हुआ, ये दोनों भाई थे?
जी सर।
ठीक है। आपको क्या लगता है कि हमारे यहाँ सांस्कृतिक स्तर पर खाटू श्याम जी में मेले का आयोजन होता है, बाबा रामदेव जी के यहाँ मेले का आयोजन होता है, सपोज़ करिए कि कहीं एक बड़े मेले का आयोजन होता है और वहाँ आप एक बड़े अधिकारी के रूप में, मान लीजिए एसडीएम के रूप में कार्य करते हैं, तो आपकी क्या प्राथमिकता होगी मेले को आयोजन के लिए वर्तमान परिदृश्य को ध्यान में रखते हुए?
जी सर, एक तो जो मेले का जो आयोजन स्थल है वो थोड़ा जगह काफ़ी हो, उसमें एक सोशल डिस्टेंसिंग हो उसमें, ताकि सोशल डिस्टेंसिंग हो सके और सभी मास्क लगा के आए ये सुनिश्चित किया जाए। जो दर्शन है उसके लिए मैं करूँगा कि ऑनलाइन सिस्टम हो सके कि सबको जो मंदिर के दर्शन है उसके लिए ऑनलाइन अलॉट हो टाइम, तो वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। और साफ़ सफाई की व्यवस्था नगर पालिका है जो वहाँ की जो भी, उससे समन्वय करके पुलिस प्रशासन समन्वय करके।
चलिए, एक अंतिम प्रश्न आपसे, रुचि कोई नहीं लिखी आपने, हॉबीज़ वगैरह?
जी सर। हाँ सॉरी सर, ऐसी कोई विशेष रुचि है नहीं मुझे। मैं राजस्थानी भजन गाता हूँ कभी कभी।
राजस्थानी भजन गाते, एक कोई गायक का नाम बता दीजिए।
जी सर, प्रकाश माली जी।
चलिए सर।
ओके, पवन, पवन, आमतौर पर राजस्थानी पुरुषों पर यह आरोप रहता है कि बहुत पेट्रियार्कल, सामंती, फ्यूडल हो। मुझे लगता है कि ये गलत आरोप है, ऐसा नहीं है। अपने समय में कभी रहे होंगे, अब तो वे ऐसे ही आधुनिक व्यक्ति हैं जैसे किसी और से। आप अपने व्यक्तित्व का विश्लेषण करते हुए बताइए कि वे तीन मुख्य प्रमाण, संकेतक जो ये बताते हों कि आप एक जेंडर सेंसिटिव, गैर पेट्रियार्कल, सभी जेंडर्स की इज्जत करने वाले व्यक्ति हैं।
जी सर, जैसे कि जो मेरे अधिकारी हैं वो महिला हैं, लेकिन मैं बिल्कुल सहज हूँ उनके अधीनस्थ कार्य करके। मुझे कभी लगता नहीं है कि मैं एक महिला के अधीन कार्य कर रहा हूँ या कुछ ऐसा, बिल्कुल भी नहीं है।
इस बात का को उल्लेख करना बताता है कि आपको लगता है, वरना इसमें क्या आश्चर्यजनक बात है। आपकी अधिकारी महिलाएं तो महिला के साथ कार्य करेंगे, आप इसे उल्लेखनीय व्यक्ति बा, बात मान रहे हैं, अतः आपके इसका अर्थ है कि आपके मन में ये बात है।
जी सर, जो जैसा ये समाज में अभी समाज में अभी तक भी लोगों के हैं तो, लेकिन मुझे ऐसा नहीं लगता।
मुझे राजस्थान की तीन वर्तमान सक्रिय महिलाओं के नाम बताइए जो रोल मॉडल्स हों, आपकी रोल मॉडल्स
जी सर, जिस नेता प्रतिपक्ष में जो जो अपनी पार्टी है बीजेपी में वसुंधरा राजे जी जो मुख्यमंत्री रह चुके हैं, और शाहपुरा से कमला बेनीवाल जी हैं राजनीति में जो राज्यपाल रह चुके हैं, और रमा देवी जो सॉरी बाड़मेर से जो महिला शक्ति पुरस्कृत हैं वो भी।
कौन?
सर नाम रमा देवी है। सॉरी सर मैं नाम।
चलिए खैर कोई बात नहीं। आपने बीएससी किया था, मुझे बताइए कि आ, कार्बन, आप जानते हैं कि कार्बन एलिमेंट है, कितना है उसका एटॉमिक नंबर?
जी सर। सिक्स।
सिक्स। उसमें ऐसी क्या विशेष बात है कि हमें इतने ज़्यादा ऑर्गेनिक कंपाउंड्स मिलते हैं, जबकि बाकी जिनकी वैलेंसी चार है ऐसे और भी हम जानते हैं एलिमेंट्स हैं, उनके इतने बड़े पैमाने पर कंपाउंड्स नहीं मिलते हैं। क्या गुण है उसका?
जी सर, उनमें एक तो रिक्त कक्षक ज़्यादा है कार्बन में और एक समस्थानिक भी बहुत है कार्बन के जो।
क्या कार्बन के समस्थानिकों की वजह से कंपाउंड्स हो सकते हैं? आप कंफ्यूज कर रहे हैं आइसोटोप, आइसोटोप्स और केमिकल रिएक्शन के बीच क्या रिलेशनशिप हो सकता है?
सॉरी सर, ये बहुत दिन हो गए मुझे पढ़े बीएससी
चलिए कोई बात नहीं, पीरियडिक टेबल्स के सारे ग्रुप्स बता दीजिए कौन कौन से।
एस पी डी एफ शायद। सॉरी सर,
मेटल्स किस ग्रुप में आते हैं?
सॉरी सर ये
अभी नहीं याद आ रहा है, कोई बात नहीं। चलिए बस जाते जाते इतना बता दीजिए कि यदि आज ही शाम को आपकी मृत्यु हो जाए, आपके पास केवल दो घंटे हों, तो दो घंटे का क्या इस्तेमाल करेंगे?
जी सर,
आपको पता लग गया कि साढ़े छः बजे, साढ़े आठ बजे बस बात खत्म, दो घंटे।
दो घंटे में जो है किसी महान पुरुष से मुझे मिलना हो, जो महान लोग हैं या उनसे मैं मिलने मिलूँगा और अपने
राजस्थान के यहाँ पुरुष से ही मिलेंगे, इतना तो तय है। और
यही करूँगा सर मैं,
परिवार से नहीं मिलेंगे जाने से पहले?
परिवार या साधु संत जो भी हैं उनसे।
ठीक है पवन, मुझे आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, आप जा सकते हैं।
Thank you sir, thank you sir,
आइए बैठिए पवन।
thank you sir.
Yes Pawan, बताइए कि आपके हिसाब से इंटरव्यू कैसा जा रहा है, किन एरियाज में आप ठीक कर रहे हैं और कहाँ आपको लग रहा है कि सर अभी इस एरिया को थोड़ा और देखें?
जी सर, दीपावली की वजह से मैं थोड़ा करंट अफेयर नहीं पढ़ पाया अभी पंद्रह बीस दिन से।
ठीक है।
और एक मेरा पीसीएम जो बीएससी का था वो मेरा वीक है सर वो।
पीसीएम तो देखिए, आप पीसीएम तैयार करके जाएंगे, मतलब केमिस्ट्री तैयार करके जाएंगे तो हो सकता है मैथ्स से कुछ पूछ लें, तो वो तो एक सामान्य जो आपका अब तक की अपब्रिंगिंग है उस पर आधारित टिप्पणी है, वो कोई ऐसा नहीं है कि उसको तैयारी करके थोड़ा दूर किया जा सकता है, पर हाँ ठीक है, थोड़ा सा ब्रशअप कर सकते हैं।
जी सर।
पवन, आप अच्छे कैंडिडेट हैं। आपके साथ जो सकारात्मक चीज़ है वो ये है कि आप एक ईमानदार कैंडिडेट, ईमानदार मतलब रुपए पैसे वाला ईमानदार नहीं, व्यक्तित्व के तौर पर ईमानदार व्यक्ति दिखाई देते हैं। जो आप दिखाई दे रहे हैं ऐसा लगता है कि आप ऐसे हैं, ठीक है ना। ये कोई बहुत सोफिस्टिकेशन से भरा हुआ व्यक्तित्व ईमानदारी से यहाँ से नहीं दिखाई, बल्कि इस तरफ से नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन अपनी अनगढ़ता में ईमानदार व्यक्ति दिखाई दे, मतलब आप जैसे हैं वैसे हैं, जो कि एक पॉजिटिव बात है, क्योंकि बोर्ड मेंबर बहुत ज़्यादा पॉलिश्ड या मास्क्ड जब व्यक्तित्व व्यक्तित्व होता है तो उसे लेकर बोर्ड मेंबर्स जो हैं वो रूटीन वाले मोड में रहते हैं। ठीक है, पता समझ में आ रहा है इसने चार चीज़ें पढ़ी हैं, चार चीज़ों को अच्छे से पॉलिश करके आ गए। आपके साथ ऐसा नहीं लगता, आपके साथ एक ऑथेंटिक प्रामाणिक कैंडिडेट से बात करने जैसा लगता है, विच इज़ गुड. इससे बोर्ड का एक तो माहौल थोड़ा सा जीवंत रहता है, विच इज़ गुड, और आप पर यकीन करने का मन करता है, which is also good. Knowledge में भी जो, जो जानकारियाँ आपको हैं वो हैं, और जो नहीं है उसके बारे में आपको पता है कि आपको जानकारी नहीं है और आप सीधा सीधा मना कर देते हैं, which is also good. Constitution वगैरह आप, आपको पास जितनी जानकारी है उस हिसाब से ठीक है, और आपने चूँकि वो काम मतलब आप चूँकि कोर्ट में रहे हैं इसलिए थोड़ा सा और अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि वो जाहिर है कि उससे उसमें चीज़ें जोड़ी जा सकती हैं। कोर्ट में दो एस्पेक्ट्स होते हैं, एक तो डिलीवरी ऑफ जस्टिस है जो कि कॉन्स्टिट्यूशन वगैरह आपको किताबों में मिल जाता है, लेकिन दूसरा हिस्सा जो वहाँ का एडमिनिस्ट्रेटिव एस्पेक्ट है उसे भी थोड़ा सा देखिए, मतलब जो रजिस्ट्रार वाला जो पूरा का पूरा सेगमेंट उसे भी देख लीजिएगा।
जी सर।
मतलब जो जो लॉ वाला है वो तो है ही है, लेकिन वो जो रजिस्ट्री वाला जो पूरा कॉन्सेप्ट है, खासतौर से वो जो मास्टर ऑफ रोस्टर और वो सबसे जुड़े हुई जो चीज़ें थी उन्हें देख लीजिएगा। अब बाकी बाय एंड लार्ज मुझे अच्छा लगा। सामान्यतः आप पर मतलब मुझे कुल मिला के आपके इंटरव्यू में कम्युनिकेशन ठीक है, एक आध जगह पे लगता है कि थोड़ी सी और आवाज़ ऊंची हो सकती है, फ्लो वैसे ठीक है, आई कांटेक्ट ठीक है, hand movement by and large ठीक है, अंगूठी देख लीजिएगा मुझे नहीं अच्छी लग रही है, अगर उतार सके तो अच्छी बात है, ठीक है। बाकी चीज़ें जनरली अच्छी हैं। I am sure you will do really well, all the best.
एक किसी को अंधे भक्त होकर के फॉलो नहीं करना है।
जी। जी सर।
बोर्ड मेंबर कहीं आपसे अटकाएं कि ऐसा होता है बताइए, तो आप वहाँ के यस यस ऐसा होता है, ये भी आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। समझ पाए आप?
नहीं सर, रिपीट।
जैसे मैंने कहा कि ये किस कलर का है, येलो, नहीं ये तो रेड कलर का है, तो आपको yes yes sir red colour का है, ऐसा भी नहीं करना है।
हाँ, ये नहीं।
ये एक चीज़ है आपके अंदर।
मतलब अपने विवेक का इस्तेमाल लगातार, ठीक है ना, बाकी चीज़ें ठीक है, चिंता मत कीजिए।
हाँ थोड़ा। जी सर।
All the best.
Thank you sir.